विदिशा के पठारी में दिपावली के एक दिन बाद पढ़ने वाली मोन पर्मा के दिन मोन धारन करके मोनी बाबा की टोली के करीब 20 सदस्य दिवारी गीद गाते हुए एवं नाजते हुए 12 गाउ में पढ़ने वाले सभी देवताओं के मंदिर पर जाकर मस्तक नवा कर पर गोमाता के नीचे से निकल कर मोन वरत धारं करके गाउं से निकलते हैं। परिक्रमा के पूरे हो चुके हैं। चार साल सैस रह गये हैं। चार साल पूरे होने के बाद वो सभी गोवर्धन की परिक्रमा करके समापन करेंगे। विदिसा पठारी से आसिस सहले की रिपोर्ट। ट्रेशं पूरे होने कि प्रिक्रमा करेंगे। परिक्रमा करेंगे। झाला करेंगेंगे। और बिवडर्ड़। झाल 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 करने के लिए दीपवली के एक दिन पश्चान गोवर्दन पूजा का बढ़ा मात होता है उस दिन यह लोग बावाई कला से मोनी बावा बनकर मोन धारन करके प्रस्तान करते हैं तो रामगण टपरा पठारी होते हुए बारा गाउं का भ्रवन करते हैं ततपस्चा साम को अपने ग्राम पहुचकर मंदर पूजा अतना कर पानने कोते हैं इनका मकसद क्या होता है जो चारों धाम यात्तर करते हैं कि इसका मकसद क्षिद की घृतन सबने हैं जिए लोग और करते हैं उसका मुझा ठीस दादा आप आय कार्पिम रखते हैं यह किसलीए और ञटते हैं किं गव्णूमऑ १ुरह करने छंस दो है करनी है हैं यहां से हम जाते हैं जाते हैं वो कौन-कौन सी मेरे दापते हैं तपराफ है है अब देख रहे हमारा चैनल हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुले